नमस्कार दोस्तो आज किस नेवड में आप जानने वाल हैं कि ड्राविंग लेशन्स को किस तरह से डाउनलोड करें और दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर वीडियो अच्छे लगी आद वीडियो को लाइक करिएगा और अभी तक हमाने चाले को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी चनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि आपके लिए ऐसी वीडियो हमेशा बनाके लाता पोर्टल है तो आपको इस पोर्टल पे आने बाद में यहां पर आपको आप समयाएगा आनलाइन सर्विस का तो आपको सिंपली आनलाइन सर्विस वाल एक्शन पर किलिक करना है और किलिक करने बाद में यहां पर लिखा होगा ड्राइबिंग लाइसंस रिलेटेट सर्वि आपको simply अपने state पर click कर देना है, आपको इस पर click करना है, और click करने के बाद में यह अगला step जो है कोच इस तरह का open हो जाएगा, तो अब दोस्तों यहां से इसको कर देना है close, और close करने के बाद में इस current में आप देखेंगे तो लिखा होगा others, तो आपको simply others पर click करने के बा simply select पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे ड्राइबिंग लेसंस को डॉनलोड करने के लिए आप चार-पांच अप्सम सोहोक के आरेन जैसे की अपलिकेशन नमबर और यहां पर अपना यहां पर सेलेक्ट कर लिएगा और उसके बाद में यहा यहाँ पर select किये थे, आपको उस number को यहाँ पर simply fill up कर लेना है, और number को fill up करने के बाद में यहाँ पर लिखा होता है data birth, तो आपको simply अपना data birth यहाँ पर fill up कर लेना है, और data birth को fill up करने के बाद में यहाँ पर लिखा होता है capture code, तो आपको simply इस capture code को यहाँ पर आपको type करना है जैसा कि आपके mobile में जो भी आपका capture code सो हो रहा होगा ना आपको उसी capture code को यहाँ पर fill up करके आपको simply submit option पर click कर लेना है और submit option पर जैसे click करें तो यहाँ पर आपका पूरा detail open हो जाएगा यहाँ पर आपका नाम और आपके पीदा जी का नाम और आपके RTO का नाम हो गए driving lessons को download करने लिए आपको क्या करना होगा जैसा किहां पर लिखा था driving lessons number और यहाँ पर आपका number लिखा हुथा driving lessons का तो यहाँ पर आपikes時 just ब्लू कलर में जो है हाइलाइट हो रहा होगा तो आपको सिंबिली अपने driving lessons number पर किलिक करना है इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका पूरा driving lessons कुछ इस तरह का open हो कि आ जाएगा जैसे कि यहाँ पर आपका photo पूरा detail में open हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों आपको अपने driving lessons को download करने के लिए प्रिंट करने के लिए यहाँ लिखा होता है प्रिंट का आपसंट तो आपको सिंबिली आपको सिंबिली save पे क्लिक करने ना है और save पे आप जैसे क्लिक रहें तो आपका driving lessons आपके mobile में जो है यह save हो जाएगा तो दोस्तों इसी तरह जो है आप अपने mobile में जो है अपना driving lessons बहुत ही आसनी तरीके से download कर सकते हैं तो आशा करते हैं आप लोग इस वीडियो के माने से समझ गयोंगे कि driving lessons को किस तरह से download किया जाता है तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अभी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया तो हमारी चैनल को subscribe करके रख लिजेगा क्योंकि आपके लिए ऐसे वीडियो हमेसा बनाके लाता रहता हूं तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तक ले जाहिन